उत्तराखंड के चमोली ज़िले में ग्लेशियर फटने से धौलीगंगा में बाढ़ आ गई है। इस बाढ़ से चमोली से लेकर Haridwar तक खतरा बढ़ गया है। सूचना मिलने के बाद प्रशासन अधिकारी मौके पर पहुंच गए हैं और लोगों को नदी के किनारे से दूर ले जाने की व्यवस्था कर रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि द्रोणागिरी ग्लेशियर फटने के बाद धौलीगंगा एकदम से उफान पर आ गई है। बता दें कि जोशीमठ के पास ग्लेशियर के फटने से डैम भी टूट गया है। कई लोगों के बहने की भी खबर आ रही है। सूचना मिलने के बाद जिलाधिकारी और ITBP की टीम वहां पर पहुंची है। NDRF की तीन टीमें देहरादून के लिए रवाना कर दी गई है। गांव में SDRF और दमकल के बचाव कर्मी भी साथ साथ मिलकर मदद मुहैया करा रहे हैं। मुख्यमंत्री की माने तो मुख्यमंत्री ने पुराने पुराने वीडियोस और फोटो ना शेयर करने की अपील की है और साथ ही नंबर भी मदद के लिए नंबर भी जारी किया है। सभी जिलाधिकारियों को आपदा की चेतावनी दे दी गई है और सबको अलर्ट पर रखा गया है। हालांकि गृह मंत्री Amit Shah ने मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत से फ़ोन पे बात की, जिसके बाद ITBP से के डीआईजी से भी बात की और हालात का जायज़ा भी लिया। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने भी मुख्यमंत्री से बात की है इस बारे में। अभी तक के अपडेट्स पे बात किया जाए तो दिल्ली से देहरादून के बाद जोशीमठ तक तीन से चार और टीमें एयरलिफ्ट करने की योजना कर रही है। वायुसेना अधिकारी के अनुसार देहरादून के आसपास के क्षेत्रों में दो एम आई सेवनटीन और एक ध्रुव हेलीकॉप्टर सहित तीन हेलीकॉप्टर को तैनात किया गया है। राहत कार्य को लेकर कैबिनेट सचिवालय में एक बैठक बुलाई गई है और बैठक में महानिदेशक और गृह मंत्रालय के अधिकारी भी शामिल हैं। दो सौ से अधिक जवान स्थानीय प्रशासन के साथ मिलकर वहां पे काम कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अभी स्थिति जो है नियंत्रण में है।